हेलो दोस्तों, Result Mitra के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मैं अभय प्रताप सिंह और ये हमारी एक स्पेशल करंट अफेयर की क्लास है। इसमें हम आज बात करने वाले हैं लिंगायत और बसवन्ना के बारे में। भारत में कई सारे ऐसे क्षेत्रीय मुद्दे हैं जो हमारे देश की राजनीति की दशा और दिशा दोनों तय करते हैं। इसी में से एक आप देखेंगे लिंगायत। लिंगायत समुदाय दक्षिण भारत के कर्नाटक राज्य में आपको देखने को मिलेगा और यह इतना ताकतवर समुदाय है जो यहाँ की राजनीति को काफी दशकों से नियंत्रित करते हुए आया है। और नियंत्रित करने के कारण यह है कि इनकी जो कुछ मांगे हैं उनको ये लगातार मुख्य मुद्दे के तौर पर बनाए हुए हैं। अब यहाँ पर हमें समझना यह है कि जो लिंगायत समुदाय है कब इसकी उत्पत्ति हुई, कितना प्रभावशाली है और किस प्रकार से समाज समय समय पर यहाँ की यानी कि कर्नाटक की राजनीति को तय करते हुए आया है। साथ में हम यहाँ पर यह भी जानेंगे कि ये जो समुदाय है इसका वर्तमान में क्या स्वरूप है। इन सभी पहलुओं पर हम चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जब हम लिंगायत समुदाय की बात करते हैं तो ये आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा। कर्नाटक यानी जो आपका पश्चिमी भाग में स्थित है। अब यहां पर आप देखेंगे ये इतना पावरफुल समुदाय है एक प्रकार से कि पिछले कई दशकों से, वर्षों से नहीं कई दशकों से यहाँ की राजनीति को तय करने में अहम भूमिका निभाता है। अब यहाँ पर आप समझिए कि ये जो समुदाय है ये ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत आता है और ओबीसी कैटेगरी के साथ में आप एक चीज ये पाएंगे कि इसमें जो ओबीसी समुदाय के लोग थे उनको अलग अलग वर्गीकृत करने के लिए, उनको उनकी आर्थिक दशा और सामाजिक दशा के आधार पर अलग अलग वर्गीकृत करने के लिए हमने कई कैटेगरी में बांटा। जैसे कुछ कुछ राज्यों ने creamy layer, non creamy layer वाला कॉन्सेप्ट अपनाया, तो कर्नाटक में यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी ओबीसीओ के लिए कई कैटेगरी स्थापित की गई है। इसी को लेकर यहाँ पूरा विवाद है। अब यहाँ पर आप देखेंगे पिछले कुछ वर्षों से जो लिंगायत समुदाय है और इस समुदाय के अंतर्गत इनकी एक उपजाति है जिसका नाम है पंचमाली, पंचमसाली लिंगायत ये एक उपजाति है। इनके द्वारा मांग की जा रही है कि इन्हें पिछड़ा वर्ग की जो ओबीसी की कैटेगरी है श्रेणी दो ए के अंतर्गत शामिल किया जाए। अब श्रेणी दो ए के अंतर्गत शामिल करने से क्या होगा, तो अभी इन्हें श्रेणी तीन में शामिल किया गया है, ये दो ए में आने की मांग कर रहे हैं।
श्रेणी दो ए के अंतर्गत आने पर यहां पर आप देखेंगे कि जितने भी यहां पर सरकारी कॉलेज हैं, जितने भी सरकारी नौकरियां हैं, इन सब में पंद्रह प्रतिशत आरक्षण का लाभ इन लोगों को मिलने लगेगा। अभी यहां पर आप देखेंगे ये जो लिंगायत समुदाय है आपका, जो हमने उपश्रेणी की बात की, ये लोग अभी ओबीसी की श्रेणी तीन बी के अंतर्गत आते हैं, जिसके तहत इन्हें तीन सॉरी पांच प्रतिशत आरक्षण लाभ प्राप्त होता है। इसीलिए ये लोग दो ए में शामिल होने की मांग कर रहे हैं, क्योंकि श्रेणी दो ए के अंतर्गत ओबीसी कैटेगरी के लोगों को यहां पर सरकारी नौकरियों और कॉलेज प्रवेश में पंद्रह प्रतिशत का आरक्षण लाभ मिलना प्रारंभ हो जाता है। अब यहां पर आप देखेंगे लिंगायत समुदाय, तो लिंगायत समुदाय के बारे में यहां पर अगर हम चर्चा करें तो ये आपको हिंदू उपजाति वीरशैव लिंगायत के रूप में इन्हें वर्गीकृत किया गया, किया गया है, यानी कि हिंदुओं की उपजाति है, वीरशैव लिंगायत के रूप में इन्हें वर्गीकृत किया जाता है। और लिंगायत होते कौन है? तो लिंगायत वह लोग होते हैं जो दीक्षा समारोह के दौरान इन्हें एक शिवलिंग दिया जाता है और उस शिवलिंग को ये लोग अपने शरीर पर व्यक्तिगत रूप से धारण करते हैं, उन लोगों को हम लिंगायत कहते हैं। ये मुख्यतः जो आपके लिंगायत हैं ये कौन है? ये दार्शनिक और कवि बसवेश्वर के अनुयायी हैं। जितने भी लिंगायतों को आप पाएंगे ये सभी आपको बसवेश्वर के अनुयायी यहां पर देखने को मिलेंगे। अब अगर हम इनके अनुपात की बात करें कि कर्नाटक में इनका कितना प्रभाव है, तो यहां पर आप पाएंगे कि कर्नाटक में एक प्रमुख समुदाय है। क्यों? क्योंकि पर कर्नाटक की जो कुल पॉपुलेशन है ये आपकी पांच करोड़ है और पांच करोड़ में से सत्रह प्रतिशत आपको यहां पर लिंगायत देखने को मिलेंगे। इतना इनका प्रभाव है यहां पर। अगर हम पंचमशाली लिंगायत की बात करते हैं तो ये लिंगायत की उपजाति है और जितने यहां पर लिंगायत हैं उनकी कुल आबादी का सत्तर प्रतिशत आपको पंचमशाली लिंगायत देखने को मिलेगी। यानी कि कर्नाटक की कुल पॉपुलेशन का पांच करोड़ है, सॉरी छह करोड़ है, जिसमें सत्रह प्रतिशत योगदान किनका है? यहां पर लिंगायतों का है। और यहां पर आप पाएंगे इस सत्रह प्रतिशत का सत्तर परसेंट यहां पर आप देखेंगे सिर्फ और सिर्फ पंचमशाली लिंगायतों से संबंधित है। अब यहां पर लिंगायत की कुल आबादी में सत्तर परसेंट का इनका योगदान अभी मैंने आपको बताया, और कर्नाटक की जो कुल आबादी है उसमें चौदह परसेंट का पंचमशाली यहां पर जो लिंगायत है इनका योगदान आप पाएंगे। तो एक प्रकार से इनका अच्छा खासा यहां पर प्रभाव है। और अगर हम बात करते हैं इनकी मुख्यतः, तो ये कृषि प्रधान समुदाय है, कृषि कार्यों में अधिक संलिप्ति आपको देखने को मिलती है। तो इन्हीं के द्वारा थ्री बी कैटेगरी से निकलकर ओबीसी की टू ए कैटेगरी में आने की मांग की जा रही है, क्योंकि थ्री बी कैटेगरी के अंतर्गत पांच प्रतिशत आरक्षण है, तो यहां पर टू ए कैटेगरी के अंतर्गत आपको कुल आरक्षण पंद्रह प्रतिशत मिलेगा।
अब यहां पर जब आगे बढ़ेंगे तो यहां पर आप देखेंगे कर्नाटक में प्रभुत्व, तो लिंगायत समुदाय का कर्नाटक में कितना प्रभुत्व है इस चीज का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि कर्नाटक की जो विधानसभा है इसमें 224 कुल सीटें हैं और 224 कुल सीटों में से 90 से लेकर 100 सीटों तक, यहां पर जो विधानसभा की सीटें हैं 90 से लेकर 100 सीटों तक सीधे सीधे लिंगायतों के कब्जे में है। लिंगायत जब चाहे इन 100 सीटों का परिणाम बदल दे। और कहा जाता है कि लिंगायत समुदाय जिस तरफ झुक जाता है कर्नाटक में सरकार उसी पार्टी की बन जाती है। अब यहां पर आप देखिए तो लिंगायत समुदाय के कई सारे मठ आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट लेते हो, राजनीति में इंटरेस्ट लेते हो, तो अभी जो कर्नाटक में विधानसभा लास्ट इलेक्शन हुए थे, बीजेपी की सरकार गई, कांग्रेस सरकार आई, तो यहां पर आप देखेंगे येदियुरप्पा ने पूरा जोर लगा दिया था, जो पहले पूर्व मुख्यमंत्री थे उन्होंने पूरा जोर लगा दिया था कि लिंगायत समुदाय को किसी प्रकार से अपने साथ मिला लिया जाए, ये लोग नाराज ना हो पाए। तो इनके मठ होते हैं तो 500 से ज्यादा यहां पर आपको मठ देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब यहां पर देखो, अब यहां पर आप आएंगे इन मठों में के मामलों में अगर हम देखें तो बोक्कलिगा समुदाय और लिंगायत मठ राज्य में बेहद शक्तिशाली है और यहां की राजनीति और सक्रिय रूप से यहां पर भागीदारी भी करते हैं। ये लोग खुद अपने लीडर चुनते हैं, खुद अपने उन्हें चुनकर विधानसभा में भेजते हैं, तो ये सारी प्रतिक्रियाएं चलती रहती हैं। उत्तरी कर्नाटक में आप देखेंगे लिंगायत का विशेष प्रभाव है। जो उत्तरी कर्नाटक वाला रीजन होगा इसमें लिंगायतों का विशेष प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। और यहां पर कहा जाता है कि जो पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के जो दिग्गज नेता है बी एस येदियुरप्पा, ये पहले कर्नाटक के कई बार मुख्यमंत्री भी रहे हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि इनका संबंध भी बसवराज बोम्मई और जगदीश शेट्टार लिंगायत संप्रदाय से इनका संबंध रहा है। अब यहां पर आगे आते हैं। अब यहां पर आप देखेंगे तीन नाम, कौन कौन से? बसवराज बोम्मई, जगदीश शेट्टार और बी एस येदियुरप्पा। इनका संबंध भी कहा जाता है कि लिंगायत समुदाय से अच्छी खासी तादाद में रहा है। अब इन्हीं के ऊपर ये पूरा राजनीति जाने वाली है। अब यहां पर आप देखिए आरक्षण की मांग, तो यहां पर आप पाएंगे ओबीसी में कई जातियों और उपजातियां शामिल हैं। ओबीसी को हमने अलग अलग कैटेगरी में उनकी स्टेटस के हिसाब से बांट के रखा है। अब यहां पर आप देखेंगे जिनका आधार भूमि का मालिकाना हक, व्यवसाय का रूप आदि है, तो इन्हीं आधार पर हमने अलग अलग कैटेगरी में ओबीसी कैटेगरी को बांटा है। ठीक है, अब देखो यहां पर किसी एक ओबीसी को आरक्षण का संपूर्ण लाभ लेने से रोकने के लिए यहां पर क्या किया गया कि कोई एक ओबीसी समुदाय संपूर्ण आरक्षण का लाभ ना ले ले, तो हमने अधिकांश राज्यों ने ओबीसी को उपवर्गीकृत किया है।
कई सारे राज्यों को क्रीमी लेयर के आधार पर बांटता है, कोई अलग अलग कैटेगरी के आधार पर बांटता है, जिसमें विभिन्न जातियों की आबादी और सापेक्ष आर्थिक सामाजिक स्थिति को ध्यान में रखा गया है, ठीक है। तो कोई एक वर्ग यहां पर पूरा लाभ न ले जाए आरक्षण का, तो हमने ओबीसी को कई कैटेगरी में बांट दिया। और बांटने का आधार क्या था? बांटने का आधार था हमारा यहां पर सापेक्ष आर्थिक सामाजिक स्थिति को ध्यान में हमने रख के ये कार्य कर दिया। अब यहां पर आप देखेंगे कर्नाटक में ओबीसी के लिए कुल 32% यहां पर आरक्षण है। क्या है? कर्नाटक में अगर हम ओबीसी की बात करते हैं तो कुल 32% यहां पर आरक्षण आपको देखने को मिलेगा। और यह आरक्षण पांच कैटेगरियों में बटा है या पांच उपश्रेणियों में इसे बांटा गया है। और यहां पर आप देखें दो ए में वर्तमान में 102 जातियां यहां शामिल हैं, जो दो ए के अंतर्गत 15% जो यहां पर आरक्षण प्रदान किया जा रहा है उसमें कुल 102 जातियां शामिल हैं। अब यहां पर देखिए ये कैटेगराइजेशन है ओबीसी समुदाय का जो आरक्षण है पांच कैटेगरी में, उसे आप यहां पर समझ सकते हैं। कैटेगरी वन है पिछड़ा वर्ग आता है, इसमें चार प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। कैटेगरी दो है अन्य पिछड़ा वर्ग आता है, पंद्रह प्रतिशत कैटेगरी यहां पर रिजर्वेशन दिया गया है। तो ये लोग यहां पर आने की मांग कर रहे हैं, अभी ये लोग यहां पर है, समझ गए ना, ये पूरा मैटर है। दो ए की बात कर, दो ए, दो बी की बात करते हैं। अगर आपको छोटा दिखाई दे रहा हो मैं इसे बड़ा कर देता हूं जिससे आपको और भी स्पष्ट क्लियर हो। यहाँ पर इसे थोड़ा बड़ा कर देते हैं। अब देखो, अब यहाँ पर क्लियर दिख रहा होगा। अब यहाँ पर और नीचे करता हूं इसे तो ऊपर वाले, हाँ, ये वर्तमान में ओबीसी आरक्षण का पूरा ग्राफ है जो कर्नाटक में भी दिया जाता है। कैटेगरी है, समुदाय है, आरक्षण, तो इन पांच कैटेगरियों में हमने पूरे ओबीसी समुदाय को बांटा है। तो यहां पर आप देखें कैटेगरी एक के अंतर्गत कौन आता है, पिछड़ा वर्ग आते हैं जिन्हें चार प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। कैटेगरी दो ए में अन्य पिछड़ा वर्ग है, इन्हें पंद्रह प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। कैटेगरी दो बी में मुस्लिम आते हैं, इन्हें चार प्रतिशत आरक्षण है। कैटेगरी तीन ए में वोक्कलिगा आदि आते हैं, इन्हें चार प्रतिशत है। और कैटेगरी तीन बी में लिंगायत आते हैं, इन्हें पांच प्रतिशत है। अब यहां पर जो आपका दो ए कैटेगरी है इसमें 102 उपजातियां पहले से शामिल हैं और इसी में आने की बात कर रहे हैं लिंगायत। कहते हैं हमें यहां से हटाकर तीन बी से हटाकर दो ए में शामिल कर दो। ये कुल इनकी मांग है, ये पूरी इनकी यहां पर मांग आप देखेंगे। अब यहां पर आप देखेंगे पंचमशाली समुदाय अपनी मांगों को लेकर काफी समय से यहां पर नाराज चल रहा है और इनकी नाराजगी तब और ज्यादा भड़क जाती है जब 2021 में इनके समुदाय के एक विधायक थे, इनके समुदाय के एक एमएलए थे जिनका नाम था मुरुनेरु मुरुगेश सॉरी मुरुगेश निरानी, मुरुगेश निरानी।
तो येदियुरप्पा की सरकार थी और येदियुरप्पा कैबिनेट में इन्हें शामिल करने से मना कर दिया जाता है। येदियुरप्पा कह देते हैं हम अपने कैबिनेट में शामिल नहीं करेंगे, और इनका प्रभाव इस समुदाय के ऊपर काफी है। तो जब यहां पर इन्हें शामिल करने से मना कर दिया जाता है कैबिनेट में, तो पंचमशाली समुदाय है वो नाराज हो जाता है। और मुरुगेश निरानी की अगर हम बात करते हैं तो एक लंबे समय से पंचमशाली जो यहां पर समुदाय है इसकी मांगों को उठाते रहे हैं लोगों के सामने, सरकार के सामने, लेकिन इनको कैबिनेट में मना कर, शामिल करने से मना कर दिया जाता है। अब यहां पर आप देखेंगे भाजपा का दाव, अब यहां पर स्थिति कैसे बदलेगी, तो यहां पर आप देखेंगे 2021 में जब इन्हें पता चलता है कि पंचमशाली समुदाय हमसे नाराज है और आने वाले राज्य चुनाव को ये प्रभावित कर सकते हैं, तो इन्होंने एक यहां पर प्लानिंग की, जिसके तहत यहां पर आप देखेंगे 2021 के बाद बढ़ते आंदोलनों को देखते हुए इन्होंने बसवराज बोम्मई ने 27 मार्च 2023 को मुसलमानों की जो श्रेणी थी इसके लिए जो 4% आरक्षण दिया जाता था उसको खत्म कर दिया। अब देखो यहां पर, यहां पर आप देखेंगे मुसलमानों के लिए 4% आरक्षण है, इस आरक्षण को खत्म कर दिया गया। और क्या किया गया, ये 4% जो कोटा था इसे खत्म करके वोक्कलिगा और लिंगायत समुदाय के लिए 2-2% उप श्रेणी में वर्गीकृत कर दिया गया कि मुसलमानों से लेकर हम आपको 2-2% आरक्षण और देते हैं, बस शांत रहो। लेकिन यहां पर आप देखेंगे जिससे लिंगायत जो आपका एवं वोक्कलिगा समुदाय है आपके, ये क्या करेंगे, ये आरक्षण क्रमशः 5 से बढ़कर 7 हो जाएगा और 4 से बढ़कर 6 हो जाएगा। यानी कि अभी तक यहां पर जो वोक्कलिगा समुदाय था इनको 4% आरक्षण था, इनका 6% हो जाएगा, और लिंगायत को जो 5% था इनका 2% बढ़ जाएगा, तो इनका 7 हो जाएगा। देखो अब यहां पर समझो, यहां पर हुआ क्या 2021 में जो मुस्लिम समुदाय ओबीसी है इनका जो दो चार प्रतिशत वोट है इनको खारिज कर दिया गया और इनका दो दो प्रतिशत, दो प्रतिशत वोक्कलिगा को दे दिया गया, 2% लिंगायत को दे दिया गया। अब वोक्कलिगा के पास हो गया 6% और लिंगायत के पास हो गया 7% आरक्षण। लेकिन इसके बाद भी ये लोग शांत नहीं होंगे और ये लोग मांग करेंगे कि हमें 2A कैटेगरी में जाना है जिसमें 15% आरक्षण हमें प्राप्त होगा। अब यहां पर आप देखेंगे 2023 राज्य विधानसभा चुनाव होंगे और राज्य विधानसभा चुनाव में जो तत्कालीन सत्ताधारी पार्टी थी बीजेपी, ये इस समुदाय का समर्थन पाना चाहती थी। ठीक, लेकिन इसके साथ एक ट्रेजेडी हुई। इस परिवर्तन के बाद आप देखेंगे पंच पंचमशाली श्रेणी दो ए में शामिल किए जाने की मांग करने लगे। उन्हें बोला हमें ये कुछ नहीं चाहिए, हमें तो आप टू ए में शामिल करो। लेकिन यहां पर आप देखेंगे यहां पर जो मुस्लिम समुदाय था जिनका चार परसेंट आरक्षण या फिर कोटा लेकर खत्म कर दिया गया था, ये लोग पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट में। और सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने मांग कर दी कि पहले की जो स्थिति थी, हमें जो चार परसेंट रिजर्वेशन मिलता था वो प्रदान किया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी राज्य सरकार को निर्णय दे दिया कि जो आरक्षण का एक पुरानी पद्धति थी जिसके तहत मुसलमानों को चार प्रतिशत आरक्षण था वो बहाल किया जाए। तो इसका खामियाजा क्या हुआ? इसका खामियाजा बीजेपी को 2023 के चुनाव में भुगतना पड़ता है। बीजेपी सत्ता से बाहर होती है, कांग्रेस सत्ता में आ जाती है। तो इतना पावरफुल ये समुदाय है। अब यहां पर जो सत्ता पलट हुआ, ये ऐसा नहीं है कि पहली बार हुआ हो, बल्कि नियमित रूप से यह समुदाय यहां पर सत्ता पलट करते रहे हैं। अब यहां पर आप देखेंगे 1990 के दशक के बाद से ये समुदाय निरंतर बीजेपी को ही सपोर्ट करता है और 2023 के चुनाव में आप देखेंगे इन्होंने सिद्धरमैया का सपोर्ट कर दिया, यानी कि कांग्रेस का सपोर्ट कर दिया। 1990 के दशक से लेकर 2023 तक निरंतर इन्होंने बीजेपी का समर्थन किया, लेकिन 2023 में इन्होंने क्या किया, कांग्रेस का समर्थन किया तो कांग्रेस की सरकार बन गई। अब यहां पर आप देखेंगे स्थिति इतनी गंभीर थी 2023 के चुनाव में कि बीजेपी ने 68 लिंगायत उम्मीदवारों को चुनाव में उतारा था। अड़सठ लिंगायत यहां पर जो उम्मीदवार थे उनको, इसमें से केवल 18 ही जीत सके इनके। क्यों? जनता इनसे, ये समुदाय इनसे नाराज था। वहीं यहां पर आप देखेंगे 27 पंचमशाली उम्मीदवारों में से केवल सात जीत के आ सके। ये एक बड़ी इनकी हार का कारण था। दूसरी ओर यहां पर आप देखेंगे, दूसरी ओर कांग्रेस को क्रमशः 48 लिंगायत उम्मीदवार इन्होंने खड़े किए थे, उसमें से सैंतीस इनके उम्मीदवार जीत के आए और 14 इन्होंने पंचमशाली उम्मीदवार खड़े किए थे, इसमें से 10 इनके उम्मीदवार जीत के आए। तो ये यहां पर रेशो है। हमेशा ये समर्थन करते थे बीजेपी का तो सरकार बन जाती थी। अब यहां पर आप देखेंगे लिंगायत कभी कांग्रेस के साथ में तो कभी बीजेपी के साथ में, ऐसा क्यों करते हैं ये लोग? ये अपनी मांगों को मनवाने के लिए करते हैं। इसी संदर्भ में आप देखेंगे 1910 के 1990 का जो दशक था, इस समय तक जो लिंगायत समुदाय था ये हमेशा कांग्रेस का समर्थन करता था, कांग्रेस के लिए वफादार थे। लेकिन यहां पर आप देखेंगे उस समय के विधानसभा जो चुनाव हुए थे, इन चुनावों में लिंगायतों के समर्थन से वीरेंद्र पाटिल यहां पर अपनी सरकार कांग्रेस के नियंत्रण में बनाते हैं, कांग्रेस सरकार यहां पर बनाते हैं। मुख्यमंत्री थे आपके वीरेंद्र पाटिल। इनके नेतृत्व में कांग्रेस को 224 सीटों में से 179 सीटें प्राप्त होती है। मतलब इतना प्रभाव है यहां पर Lingayat समुदाय का कि वीरेंद्र पाटिल यहां पर कांग्रेस के उम्मीदवार थे प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री के, इन्हें 224 में से 179 सीटें प्राप्त होती हैं। लेकिन यहां पर होगा क्या, यहां पर इसी समय आपको देखने को मिलेगा कि राम जन्मभूमि से संबंधित एक रथ यात्रा चल रही होगी। ठीक, क्या होगा, राम जन्मभूमि से संबंधित एक रथ यात्रा चल रही होगी और इसी के तहत यहां पर सांप्रदायिक हिंसा भड़क जाएगी। और जब सांप्रदायिक हिंसा बढ़ी कि तो तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष थे राजीव गांधी जी, इन्होंने क्या किया, इन्होंने वीरेंद्र पाटिल को उस समय बर्खास्त कर दिया जब ये हार्ट अटैक से जूझ रहे थे। उस समय इनको पार्टी से बर्खास्त कर दिया गया। इस घटना के बाद जो Lingayat थे ये काफी तीव्र विरोध के साथ में इनके कांग्रेस के विरोधी हो गए और इन्होंने बीजेपी की सरकार बनवाने का मूड बना लिया। उसी घटना के बाद से ये निरंतर बीजेपी का समर्थन करने लगे। 1994 के चुनाव में आप देखेंगे कांग्रेस 179 में से 36 सीटों पर सिमट जाती है। यहां पर देखिए क्या हुआ, 179 किसी समय सीट थी, 36 सीटों पर सिमट जाती है। वहीं बीजेपी को यहां पर आप देखेंगे 4 से बढ़कर 17 यहां पर देखने को मिलेगी। ठीक है, अब यहां पर देखो, यहां पर देखें इसी चुनाव में येदियुरप्पा Lingayat के प्रमुख चेहरा बनकर उभरे थे। जो 1994 का चुनाव था, इसी चुनाव में आपको येदियुरप्पा उभरते हुए दिखाई देंगे, जो लिंगायतों का एक प्रमुख चेहरा बन जाएंगे और इसी आधार पर ये कांग्रेस बीजेपी के एक ताकतवर और कद्दावर नेता भी बन जाएंगे। लेकिन 2013 में भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण येदियुरप्पा को बीजेपी से निकाल दिया जाता है, इन्हें बीजेपी से बाहर कर दिया गया, जिसके बाद इन्होंने कर्नाटक जनता पार्टी नामक नई पार्टी बनाई। हुआ क्या, येदियुरप्पा को बीजेपी ने बाहर कर दिया, भ्रष्टाचार के आरोप लगे, तो इन्होंने अपनी एक खुद की नई पार्टी बनाई जिसका नाम था कर्नाटक जनता पार्टी। और 2013 के चुनाव में बीजेपी पिछले प्रदर्शन में प्रदर्शन में 110 पे से 40 सीट पर आकर सिमट जाती है। पहले 110 थी, फिर 40 पर आकर सिमट जाती है। और वोट इनका आप देखेंगे तो 34% से घटकर कितना, 20% ही रह जाता है। इसी तरह आप देखेंगे 2014 के चुनाव में येदियुरप्पा को वापस पार्टी में लाया जाता है और लोकसभा चुनाव में Lingayat के समर्थक 28 में से 17 लोकसभा सीटें बीजेपी को सौंप देते हैं। इतना इनका प्रभाव यहां पर आपको देखने को मिलेगा। इसीलिए आप देखेंगे येदियुरप्पा को कर्नाटक में बीजेपी लेकर इतना सेंसिटिव रहती है। ठीक, अब आगे आओ। अब यहां पर आप देखेंगे बसवेश्वर बसन्ना। अभी बसवेश्वर बसन्ना कौन है, इनके बारे में यहां पर चर्चा कर लेते हैं।
1131 में बीजापुर के बागे बाड़ी में इनका जन्म हुआ था। ये एक प्रसिद्ध कवि थे, दार्शनिक थे और लिंगायत समुदाय के संस्थापक थे। इन्हें ही लिंगायत समुदाय का संस्थापक माना जाता है। कलचुरी वंश के राजा बिज्जल के दरबार में शुरू में एक एक लेखाकार के रूप में पहुंचते हैं और अपनी प्रतिभा को दिखाते दिखाते ये वहां के प्रधानमंत्री बन जाते हैं। कहां के? कलचुरी राजवंश के राजा बिज्जल के दरबार। अब यहां पर आप देखेंगे जो बसव बसवेश्वर जी हैं, ये जाति व्यवस्था के बड़े विरोधी हैं और जाति व्यवस्था के विरोधी होते होते वैदिक कर्मकांडों के भी विरोधी हैं और कट्टर एक ईश्वरवादी हैं। कहते हैं केवल ईश्वर एक है, कट्टर एक ईश्वरवादी आपको देखने को मिलेंगे। और बसवेश्वर के जितने भी अनुयायी हैं ये सिर्फ और सिर्फ शिवलिंग की पूजा करते हैं और किसी की पूजा नहीं करते, ये शिवलिंग को ही मानते हैं। अब यहां पर आप देखेंगे बसवेश्वर के शिक्षा के कारण लिंगायत ने स्वयं को जो हिंदू वीरशैव हैं इनसे अलग किया और इन्होंने हिंदू वीरशैव वैदिक कर्मकांड, इन्होंने अपने आप को अलग क्यों किया? तो यहां पर आप देखेंगे इन्होंने अपने आप को अलग इसलिए किया था क्योंकि जो हिंदू वीरशैव थे ये वैदिक कर्मकांडों को मानते थे और बसवेश्वर के जो अनुयायी थे ये वैदिक कर्मकांडों को नहीं मानते थे। तो यहां पर आप देखेंगे वीरशैव पांच पीढ़ियों के अनुयायी, पांच सॉरी पांच पीठों के अनुयायी हैं। क्या ये ये पांच पीठों के अनुयायी हैं। आपको पता होगा हिंदू धर्म में चार पीठ हैं जो शंकराचार्य द्वारा स्थापित किए गए थे। इसी प्रकार से बसवेश्वर के द्वारा यहां पर पांच पीठों की स्थापना की गई थी। तो ये यहां पर इनके अनुयायी हैं। अब यहां पर आप देखेंगे बसवेश्वर बसवन्ना की मुख्य शिक्षाएं, इनकी शिक्षाएं क्या है? इनकी शिक्षाएं अरिवु यानी कि सच्चा ज्ञान, अनुभव, दिव्य अनुभव, आचार, सही आचरण और आध्यात्मिक अनुशासन के मुख्य सिद्धांत। ये इनके मुख्य सिद्धांत हैं। अरिवु, सच्चा ज्ञान, अनुभव, दिव्य अनुभव, आचार, सही आचरण, ये इनके आपको सिद्धांत देखने को मिलेंगे। आगे जब आप आएंगे यहां पर आप देखेंगे लिंग नय योग यानी कि ईश्वर से मिलने की समग्र दृष्टिकोण का प्रतिपादन, इन्होंने लिंग नय योग का भी सिद्धांत दिया है। क्लियर? अब आगे आओ। आगे जब यहां पर आइए तो यहां पर देखेंगे कायक सिद्धांत के अनुसार सभी व्यक्तियों को अपनी पसंद के कार्य को ईमानदारी से करना चाहिए। यहां पर एक सिद्धांत है कायक सिद्धांत। इसके अनुसार कहा गया है कि सभी व्यक्तियों को अपनी पसंद के कार्यों को ईमानदारी के साथ करना चाहिए। फिर यहां पर एक सिद्धांत और है दसोहा सिद्धांत। इस सिद्धांत के अंतर्गत आप पाएंगे, इस सिद्धांत में उन्होंने समान वितरण का सिद्धांत दिया जिसमें धन के अपरिग्रह पर जोड़ दिया है। ठीक है, इनके अनुसार अधिशेष धन को गरीब एवं वंचितों के बीच बांट देना चाहिए। अब यहां पर एक शब्द है अधिशेष धन। अधिशेष धन बोल दीजिए, फवाजिल धन बोल दीजिए, मतलब जैसे आपकी इनकम है एक लाख रुपए और आपकी जरूरत है पचास हजार रुपए की, तो यहां पर जो अतिरिक्त पचास हजार रहे इन्हें आप निर्धनों में बांट दीजिए। तो अधिशेष जो धन है आपके पास, इसे निर्धनों को समर्पित कर दीजिए, ये इनके द्वारा कहा जाता है। अब आगे आएंगे तो अनुभव मंडपम की स्थापना, तो यहां पर आप देखेंगे यह वास्तव में भारत की पहली संसद थी। जो अनुभव मंडपम है ये भारत की पहली वास्तविक संसद मानी जाती है। यहां पर लोग एकत्रित होकर सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, आध्यात्मिक, राजनैतिक इन मुद्दों पर, इन समस्याओं पर चर्चा करते थे। इसी प्रकार आप देखेंगे इन चर्चाओं में शरण, जिन्हें कल्याणकारी राज्य के नागरिक के रूप में वर्गीकृत किया गया है, वचनों के रूप में चर्चाओं को संग्रहित करते थे, इन्हें संग्रहित भी किया जाता था। ठीक है, वचन साहित्यिक रूप स्वरूप में लिखे जाते थे जो कन्नड़ भाषा से संबंधित थे। अब देखो यहां पर, यहां पर आप देखेंगे इन चर्चाओं में जो चर्चाएं होती थी इन सभाओं में, अनुभव मंडपम में, इनके अंतर्गत जिन्हें कल्याणकारी राज्य के नागरिक के रूप में वर्णित किया गया था। ठीक है, ये जो वचन थे इन्हें लिपिबद्ध करते थे और इन्हीं वचनों को साहित्यिक स्वरूप में लिखा जाता था जो कन्नड़ भाषा से संबंधित थे। अब यहां पर बोक्कलिगार के बारे में बात करते हैं तो बोक्कलिगार Lingayat के बाद प्रमुख संप्रदाय संप्रदाय है यहां पर, और राष्ट्रकूट एवं पश्चिमी गंग वंश के शासक इसी समुदाय से संबंधित थे। जो राष्ट्रकूट वंश के और पश्चिमी गंग वंश के शासक थे वोक्कलिगार वंश से ही ये संबंधित थे, समुदाय से ही संबंधित थे, और ये मुख्यतः कृषक होते हैं। तो ये पूरा जो कॉन्सेप्ट है आपका ये कर्नाटक से संबंधित है, वहां की राजनीति से संबंधित, कैसे वहां की राजनीति को प्रभावित करते हैं उससे संबंधित है। मांगे क्या है, सब चीज हमने यहां पर देख ली, डिटेल में हमने इस टॉपिक पर चर्चा की है। अब हम मिलेंगे आपसे अपने अगले टॉपिक में, जिसमें और भी महत्वपूर्ण टॉपिकों की बात करेंगे। तब तक थैंक यू, जय हिंद।